राजनीती विज्ञान वा प्रत्योंगी परिक्षाओं से सम्बंतित हिंदी में जानकारी प्राप करने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें हलो इस्टुडेंट आज हम कौटे लिके सप्तांग सिध्धान की बात करेंगे विद्यारतियों सप्तांग सिध्धान की अगर हम बात करें तो प्राचीन भारत में विद्वान राज को एक सजी प्राणी के रूप में मानते थे भारती विचारकों के अनुसार राज को एक जीवी सरीर की कलपना करते थे जिसके साथ अंग होते हैं एक विराज पुरुस के रूप में उन्हें देखा जाता था राज के साथ अंगों के कारण ही उसका राज जी की प्रकृति संबन्दी सिध्धान सप्तांग सिध्धान कहलाया कोटले के अनुसार राज के साथ अंग हैं स्वामी, आमत्य, जनपद, दुर्ग, कोश, दंड और मित्र कोटले के अनुसार राज के वल उसी दसा में अच्छा कारिक कर सकता था जब ये साथ अंगों का सहयोग हो और ये सभी उचित रूख से अपना-पना कारिक कर सकें तो आएए विध्यार्तियों देखते हैं सब्तांग सिध्धान क्या था और राज्य के ये सातों अंग किस प्रकार से कारिक करते थे बिध्यार्तियों कोटेली के सप्तांग सिध्धान्त में सबसे पहला अंग है स्वामी राजी के सप्तांगों में स्वामी अत्वाराजा का महत्पोनिस्तान है कोटेली के अनुसार राजी की सफलता राजा की राजनीती पर निर्फर करती है कौटेली की शाषन पडाली में राजा शाषन की धूरी होता था कौटेली ने राजा के आवशक गुणों का विस्तार कूरवक उल्ले किया है उसने राजा के सदाचार संपन होने पर वल दिया है वे अपने राजा को केवल एक राजी की मुख्या नहीं देखना चाहता था, वह उसे राजश्री दा किंग ओफ फिलोसफर देखना चाहता था, उसके अनुसार राजा को कुलीन धर्म की मर्याधा को चाहने वाला क्रतग्य, दर्ण निश्य, विचार सील, विवेक पूर्ण, दूर दर्शी, उससाहित और युद में चत्तुर होना बताता है, विध्यार्तियों उप्यक गुणों में कौटेली के द्वारा बताए हुए नैतिक गुणों को विशेशिस्थान वह रखता है, कौटेली ने राजा के लिए आवसिक जिन विधाओं का उले किया है, वह है दंड नीती, राज साशन, सैनिक सिक्षा, मानव सास्त्र, इतिहास, अर्थ सास्त्र, धर्म सास्त्र आदि, राजाओं को अपनी इंद्रियों पर पूर्ण तनियंतर्ण करना चाहिए, इस प्रकार सप्तांग सिध्धान के अनुसार राजा का इस्थान कोटेली सबसे पूर्ण इस्थान है, क्योंकि राज की सुरक्षा के लिए दुर्ण अतियावशक है, जनपत के अनेक गुणों में कोटेली के अनुसार एक गुण यह भी है कि इस्थान इस्थान पर कई दुर्ण हों, जो सत्रों से रक्षा कर पाएं, कोटेली चार प्रकार के दुर्ण अगर अधक दुर्ण की बात करें, तो इस रेणी में वे दुर्ण आते हैं, जो चारों तरफ से पानी से गिर हैं, अधक का मतलब होता है एक पानी से भरा हुआ स्थान, परवत दुर्ण, यह भी परवत की शेनियों से गिरी बड़ी बड़ी चट्टानों में बना हुआ द धन वन दुर्ण ऐसे मरुस्तली प्रदेश में बने होते हैं, जाना पानी होता है न घास, और चौधा दुर्ण है वन दुर्ण, बीएड जंगलों से बना हुआ दुर्ण, जहां सत्रू तक पहुँचने का मार्ग न जान पाए और दूसरा अधक दुर्ण, परवत दुर् कर सकने, तो विध्यारतियों ये चार प्रकार के दुर्ण जो है वो कोटेले बताता है, पांचवा अंग्य कोश, कोश का मतलब होता है धन, राज के लगभग प्रते कारिक लिए धन की आवशकता पड़ती है, राज जी का महतपूर्ण आधार कोश है, सभी प्रकार की परि उसमें बद्धी कर सकता है, कोटेले का छटवा जो सब्तांग सिध्धांत का अंग था वो था दंड, दंड से तात्परे सेना भी है और साथ में राजा की सुरक्षा के लिए सेना का विशेश महत होता था, कोटेले का कधने की जिस राजा के पास अच्छा सेनेवल होता है, उसके मित्र तो मित्र बने ही रहते हैं, किन्तु सत्रू तक भी मित्र बन जाते हैं, विध्यार्तियों कोटेले के सब्तांग सिध्धांत का आखरी अंग था मित्र, जिसे उसने सात्वा अंग बताया है, कोटेले के अनुसार राज की उन्नती के लिए तथा आपत्ती के समे राजी की सायता के लिए मंत्रियों और तो सला देते ही हैं साथ में मित्रों की आवशक तब बहुत आवशक होती है इसके लिए आवशक की राजा अपने ऐसे मित्र बना कर रखे जो समय पर उसकी सायता कर सके बिध्यार्तियों ये था कोटेलिक का सब्तांग सिंदान अंत में हम निसकर्ष में पहुंचते हुए ये कह सकते हैं कि कोटेल एक वहवारिक राजनित्गी थे उन्होंने जो भी सिद्धान बनाए उन्हें स्वयम पर उप्रेव करके देखा मौरे समराज जी के बाद भारत में जब तक राजगन कोटेलिके सिद्धानतों का पालन करते हैं तब तक भारत उन्नती के चरम सिकर पर चड़ता है धन्यवाद